इंगलाइन के खिलाब पहले वंडे में पांच वे ओवर में रोईस सर्मा के छक्के से एक बच्ची की जान जाते जाते बच्ची है उसके बाद दोस्तों रोईस सर्मा ने कोछ ऐसा काम कर दिया आप भी रोईस सर्मा को सलाम करोगी अब भी जना चाहते हो अखिरकार क्या है पूरा मामला तो वीडियो को एक लाइक करिए चेनल को सब्सक्राइब करिए बैल आइकन दबाईजे और लुटिफेकेशन पे क्लिक करना बोलको ना भूले भारत और इंगलाइन के 20 में पहला वंडे मुकाबला खेला गया इस मुकाबले में रोईस सर्मा ने टोस जीत कर गैंदवाजी करने का फैसला कर लिया भारत की ओर से गैंदवाजी कराते हुए मुहमद समी और बुमरा ने इंगलाइन की टेम को 110 तरण पे ओलाउड कर दिया 25 दसमलाव दो ओवर में जसमें बुमरा ने 6 विके चटकाई समी ने 3 विके चटकाई भारती टेम 110 लंकरच का पीछा करने के लिए जम मैतान प्याई तो रोईस सर्मा ने 5 वे ओवर में एक बहुत जोड़दार शक्का लगाया जो की 84 मिटर का शक्का था दोस्तों गैंच सीधी जाके एक बच्ची के सर पे लगी और बच्ची के सर से खून बहने लगा तुरंत एक दरसक ने बच्ची को अपनी गोद में ले लिया और जैसे रोईस सर्मा को पता चला कि मेरी छके से एक बच्ची का पास गया है रोईश सर्मा तुरंत दोड़कर बच्ची के पास गए और डॉक्टर को बलाया डॉक्टर को आने के बाद दोस्तों फिर दोबाना से रोईश सर्मा ने मैच को चालू कराया और उसके बाद 18.4 रूमर में भारते टेम ने 114 रन स्कोर बड़त लगा दिये और इस मुकाबले को बिना कोई विकेट खोए दस विकेट से इंडिया ने जीता